कि किसी भी solid body के ऊपर कोई molecular species कोई bent attract होता है तो उसे हम लोग adsorption कहते हैं तो जो bent के ऊपर attract होता है उस bent को हम लोग adsorbent बोलते हैं और उसके ऊपर attract होता है उसे adsorbent बोलते हैं वही हम लोग adsorbent और adsorbent के बारे में जाने बारे हैं वही हम लोग केखते हैं सबसे पर adsorbent के हैं तो बोल रहा है इस a solid body which attracts the molecular species on the side body बोल रहा है कि इस a solid body जो molecular species को अपने उपर attract करता है मतलब अगर कोई solid body यह कोई solid body है और यह molecular species कोई पेंट्स को अपने उपर attract करता है वही है जो attract करता है solid body इसली को बोग adsorbent करते हैं जसना कि एमोगे महा लिखाता एक adsorbent बोडी solid body करते है मारा नेक्स्ट है adsorbent the molecular species which is attract to the solid body adsorbent का मतलब होता है molecular species वो paint जो कि solid surface के उपर attract होता है यह बोला है the molecular species which is attract जो attract to the solid body which is solid body की तरफ attract होता है उसे ही adsorbent करते हैं और एक्षोटा सब्सक्राइब करते हैं तो एक्षोटा का देना एक्षोटा सब्सक्राइब तो एक्षोटा तो यह अवोज हहाँ से उर्जा ही कली है आप तो चाहे तो इसका screenshot लेकर इसका नूटस मना सकते है तो भूब ने भी adsorbent के साहँ adsorbent के और रहाट है लिएक है और निए बन देख्ञिए भाड है, अब होगारा नेख्स डेख्ञिए है एबजोप्शन अब हम उन पने कि इन ले खेल था एबजोप्शन तो इंप्जोंब्शन के बोलता है वहां सुरिक बोलता है उनीग एबजोप्शन के केस में molecular species attracted to the inside of the solid body अम लोगों at Jobjson में पढ़े थे कि जो molecular species है वाँ solid body के ऊपर अठ्राइक होता है अर एप Jobjson गुल रहा है कि मेरे case में मेरे case में जो molecular species है वो मेरे अंदर अठ्राइक होगे आदे की solid body के अंदर अठ्राइक होगे प dépendहे पीड़सिश Cosis attracted to the molecular species of attract इंसाहीं आप्त wild body प के अंदर के तरह इसंगहे चाहे। ो इसे अजब इस नेस एपच़ोप्सिश केंगे तो जब माली कुगिदल सबसेश कि इस एंदर अपच़ोप्सिश पहा चाहे हैं आप जॉप्सन के बाद में नेक्स्ट डेफिनेशन है सॉप्सन के बार में क्या सॉप्सन क्या कहरा है आपने बार में बार में लेखते हैं इन दगयर सॉप्सन के केस में एकस बार में मेरे केस में जो एक साथ मुझें आटेक्स हुले और मेरे केस में कि मैंने क्याम सबसार्चियी लिख़। वो उपर से भी होगा, on the solid body होगा and inside the solid body होगा जैसे, इस अमब में आपके सिकने, adsorption plus absorption is equal to absorption आनि कि adsorption और absorption इस जबने, molecular species को एक साथ attract करें जब एक साथ attract करेंगे, adsorption and absorption takes place simultaneously is known as absorption जब भी किसी solid body पर adsorption और absorption एक साथ attract होगे, तो उसे बोलेंगे, absorption adsorption plus absorption is equal to absorption next है, disorption, disorption तरकुछ sorption को opposite है जैसे adsorption, absorption क्या और opposite था, ठीक उसी तरह से, sorption, disorption को opposite है disorption क्या बोल रहा है, removal of molecular species from the solid body आनिक ही, जाहे वो adsorption के process में हो, absorption के process में हो, absorption के process में हो जो molecular species है, हम किसी साथा पे paint की है समझाते हैं कि वह बिग बनरवाल force of attraction के हाँ चिपका होता है तो जब बिग बनरवाल force पूरी तरह से कान हो जाता है, तो पेंट को खर्मना स्टा हो जाता है जब जाने की परिके का आच्ड जाने के प्रिक्रिफिया तो गी this option के आच्छा है याँ देखे जो उपर से ये paint है, ये adsorption है और इजन भीकरा से ये paint के आवाल ये adsorption है झाल झाल